अम शांते हम सभी इस दुनिया में महमान है और हमें ये लगता है कि हमारे कारण इस दुनिया में कुछ फरक आ जाए हमारे कारण लोगों के चहरे पर खुशी आ जाए इसलिए हम किसी न किसी प्रकार से कोई न कोई तरीके से हम दूसरों को मदद करते ही रहते हैं कोई न कोई संस्था में जाएंगे और वहाँ पर उनको मदद करेंगे और फिर सोचते हैं महसूस करते उनको कितना अच्छा लगा कितनी ब्लैसिंग्स मिली न तो हम कोशिश करते हैं ऐसी दुमाईं कमाने के लिए येस, बाहर में जाकर दूसरों को मदद करना ये हम कभी कभी कर सकते हैं लेकिन क्या हम अपने इस जीवन में रोज दुमाईं कमा सकते हैं येस, हम रोज दुमाईं कमा सकते हैं, हमें सिर्फ उसका तरीका जानना है और वो कौन सा? देखो, हम सब को अपने अपने जिम्मेवारी हैं परिवार के कहो, बजनस के कहो, जो भी है वो तो पूरी करनी ही है लेकिन जो जिम्मेवारी निभा रहे हैं उसमें सेवा भाव एड़ कर दिया तो ज़स सोचो क्या हो जाएगा? अगर सेवा भाव से हम अपने जिम्मेवारी निभा रहे हैं तो हम स्वयम संतुष रहेंगे और जो भी जिम्मेवारी हम जिन की निभा रहे हैं वो भी हमारे से खुश रहेंगे कई बार हमारे मुख से निकल जाता है न बच्चों का करना पड़ता है, इनलॉज पड़ता है इनकी संभाल करनी परती है, सब का ध्यान रखना पड़ता है, करना पड़ता, रखना पड़ता, ये जो शाप्त हैं न, ये क्या महसूस कराते? it's a bandhan bondage bandhan वाली energy है कर भी रहे हैं बहुत कर रहे हैं परिवार का, इनलोज का, सब का लेकिन ना स्वयम खुश और जिसका कर रहे हैं वो भी नहीं कुश तो चलो, क्या करो just add सेवा भाव मैं निमित भाव से सेवा कर रही हूं मैं निमित मात रहूं जो भी करना है खुशी-कुशी से सेवा कर रही हो तो स्वयम भी संतुष्ट और दूसरे भी संतुष्ट तो जो भी करम करो सेवा भाव से करो तो दुवाएं ही दुवाएं मिलेंगे और जहां दुवाएं होंगी न वह मैनुत नहीं होंगे तो लक्ष रखो आज सारा दिन यह ध्यान रखो आज जिन से भी मिलेंगे आज सारा दिन जो भी कार्य करेंगे जिनके भी कॉंटाक्ट में आएंगे उनकी हम दुआएं लेते जाएंगे राइट? अभी कैसे लेंगे दुआएं? बहुत अच्छी बात एक बात ध्यान में रखो चलो एक हाजी का पाट पक्का करो आप कहेंगे कोई कुछ गलत बोलता है तो भी हम हाँ कहें नहीं पहले सुनो देखो कभी कोई कुछ पूछता है कोई सुजाव देता है कोई अपना ओपिनियन राह देता है हमें मालूप है कि वो रॉंग है लेकिन सीधा उसे रॉंग नहीं कहो ना मत करो ना ना करके उसकी हिम्मत को मत मिटाओ हाँ वो रॉंग है तो चलो उसे कहो हाँ आपके बात ठीक है हम उस पर सूचेंगे और हाँ कहके उसको समझाओ तो फिर वो समझ जाएगा तो रॉंग को ही हो सकता है लेकिन रॉंग को रॉंग कहेंगे तो वो अपने को कभी रॉंग तो नहीं समझेगा राइट? लेकिन अगर हमने रॉंग वाले को भी अगर ये कहां कि नहीं हम आपकी बाट पर विचार जरूर करेंगे सोचेंगे तो वो क्या सोचेगा? देखो इसने मुझे मान दिया रस्पेक्ट दिया मना तो नहीं न किया तो बस एक दो को रिकार्ड दो डोंट इंसल्ट रहनी वान बस उसे ये मत को आप गलो तो आप गलो तो नहीं रॉंग है न? तो भी उसे कहो अच्छा कहो पहले अच्छा कहो जिससे उसमें पहले हिम्मत आजाए देखो कोई गिरा हुआ होगा तो क्या आप उसको धक्का देंगे? आप उसको बोलेंगे आप उस समझ में नहीं आता कैसे चलना चाहिए? आप देख नहीं सकते आप ऐसे कैसे गिरे हो? आप ऐसा कहेंगे? नई जो गिरा है उसको हाथ देखर उठाएंगे राइट? और उसे सहारा देकर पहले खड़ा करेंगे और फिर उसे कहेंगे आगे से न ध्यान देना तो आगे से फिर आप कहां गिरोगे नहीं संबल कर चलना तो वो गिर गया था लेकिन मैंने उसको हिम्मत दी तो वो मुझे क्या कहेगा शुक्रिया, थाइंक्यो अभी ऐसे ही कोई गलत है तो मैं उसको बार-बार या मैं उसको नहीं कहूँ यह तुम गलत हो, गलत हो, नहीं मैं उसको उसकी हिम्मत को बढ़ाओ अच्छाई की हिम्मत को बढ़ाओ और उसे कहूँ यस हम आपके बारे में सोचेंगे और उसे सहयोगी बनाओ उसे अपने साथ लेके चलो उसे बार-बार गिल कौंशिस में नहीं लेके जाओ कि तुम गलतो गलतो कितनी बड़ी गलती तुमने की है मालूम है तुमने बहुत बड़ी गलती की है इसलिए मैं बिल्कुल आपको कभी माफ ने करूंगे हैं तुम भी आगे मैं भी आके हम साथ साथ चलते हैं उसके साथ हाथ मिला कर चलो तो वो दुआ देगा तो संतुष्टता वाली दुआ मिलेगी तो सफलता मिलेगी रिष्टा भी नहीं टूटेगा और उसे भी लगेगा हाँ देखो ना मेरे से गलती हो गई फिर भी इनोंने मुझे संभाला I am so thankful to this person I am so thankful to you वो ऐसे दुआएं देगा और ऐसी दुआएं लेते लेते हमारा जीवन खुशियों से बर जाएगा तो ठीक है तो आज सारा दिन क्या करेंगे चलो जिसने भी गलती की है आज आप उसको क्या करेंगे उसको भी बड़ी दिल से आगे बढ़ाएंगे Happy Day Happy Day